बहुत हुई महँगाई की मार, अब की बार MODI सरकार। ये नारा बिल्कुल सटीक बैठता अगर MODI सरकार को चुनाव से पहले महँगाई याद ना आती। नमस्कार, मैं NORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से नरेंद्र MODI जी ने कल ही दो रुपए पेट्रोल सस्ता करते हुए देशवासियों को बधाई दी है और उसके बाद जो है तमाम चीजें नजर आ रही हैं इसमें कि किस तरीके से MODI जी को चुनाव से पहले ही महँगाई कम करने की याद आती है। पहले अगर सिलेंडर की बात करें तो सिलेंडर जो है, अगर CONGRESS की सरकार में सिलेंडर की बात करें तो चार सौ रुपये मिलता था, लेकिन उसके बाद 2014 के बाद से जो महँगाई की मार से लोगों को झेलना पड़ रहा है, महँगाई की मार जो लोगों को झेलनी पड़ रही है, वो आपको सीधे तौर पर देखी जा सकती है किस तरीके से MODI जी ने पेट्रोल के दाम दो रुपए कम करके देशवासियों को तोहफा दे दिया है कि हम चुनाव से पहले आपको तोहफा दे रहे हैं ताकि सारे वोट वो अपने जेब में कर सके। जब जब चुनाव आते हैं उससे पहले नरेंद्र MODI यानी भाजपा सरकार को ये, ये याद आ जाता है कि हमने जो वादे करे थे शायद वो निभाने चाहिए, क्योंकि जो रोजगार की मार जो दस साल से जनता झेल रही है उसमें तो जो नरेंद्र MODI जी को दस साल से कुछ याद नहीं आया, लेकिन जो दो करोड़ रोजगार की बात करते हैं, जो जुमला दिया जाता है हर बार लोगों को, वो बस चुनाव से पहले याद आता है कि हाँ हमने जो जितने वादे दावे वादे करे थे वो सब सटीक थे और सब सच थे, क्योंकि चुनाव आता है तो वोट की राजनीति उनको करनी होती है, तो उसके बाद जो है वो सिलेंडर के दाम कम कर देते हैं। इस तरीके से आठ तारीख को राष्ट्रीय महिला दिवस पर सौ रुपए कम करके उन्होंने ये दिखाया था कि हमने तोहफा दिया है महिलाओं को सौ रुपए कम करके, और उसके बाद पंद्रह तारीख को दो रुपए कम करके पेट्रोल के दाम दो रुपए कम करके तोहफा दे रहे हैं और उस पर तमाम लोग जो है प्रतिक्रियाएँ दे रहे हैं। इस पे सुप्रिया श्रीनेत लिखती हैं, दो रुपए की कटौती लाखों करोड़ों की लूट से ध्यान नहीं भटकाती। मतलब जिस तरीके से दस साल में जो नरेंद्र MODI जी ने जो लाखों करोड़ों की लूट करी है, उसके बाद ये दो रुपए कम करके क्या बताना चाह रहे हैं कि हमने देशवासियों पे कितना ध्यान दिया है। जो चार सौ पार का नारा देते हैं, कहीं ना कहीं चार सौ पार का नारा वो ईवीएम के उस पे देते हैं, और उसके बाद अगर उनको ये डर नहीं होता कि चार सौ पार उनके पास ही आने वाले हैं, चार सौ पार वो लाने वाले हैं, तो वो जगह-जगह रैलियां नहीं कर रहे होते। उसके बाद एक और सुप्रिया श्रीनेत ट्वीट करके लिखती है कि अखबार के हर पन्ने पर MODI, टीवी पर केवल MODI, रेडियो पर सिर्फ MODI, इंटरनेट पर MODI, हर गली हर चौराहे पर MODI, शहर गांव की दीवारों पर MODI, पेट्रोल पंप पर MODI. इन विज्ञापनों का पैसा कहां से आ रहा है ये बताने में सिट्टी पिट्टी गुम। मतलब जहां तक जो MODI जी कह रहे हैं दौरे के दौरान कि हमें टीवी अखबार वाले दिखाते ही नहीं है, वहां ये सीधे तौर पर सुप्रिया श्रीनेत लिख रही हैं कि टीवी अखबार की बात हो चाहे बस के चौराहे की बात हो, चाहे जगह जगह जो पोस्टर जो देखने को मिल जाते हैं, उसके बाद इस चीज़ के पैसे कहाँ से आते हैं? जगह जगह पोस्टर लगवा दिए जाते हैं कि हमने पेट्रोल के दाम कम कर दिए, हम किसानों के लिए समर्पित सरकार है, हमने महिलाओं के लिए इतना काम करा है, हमने युवाओं को रोजगार दे दिया और उसके बाद जब ज़मीनी हकीकत की बात की जाए तो जो रियलिटी दिखती है उसमें कि किस तरीके से युवा बेरोजगार घूम रहे हैं, हाथ में डिग्री लेके ग्रेजुएशन होने के बाद भी उनके पास नौकरी नहीं है। और उसके बाद अगर किसान की बात करें तो किसान जो है बॉर्डरों पर बैठे हुए हैं अपना हक मांगने के लिए। और उसके बाद अगर महिलाओं की बात करें तो महिलाएं तो महंगाई की मार झेल रही हैं, जहां पे अगर सब्जियों की बात करें सब्जियों के रेट इतने हाई हो चुके हैं कि लोग जो आम जनता, गरीब जनता जो है महंगाई की मार झेल नहीं पा रही हूँ कि अगर ये जो नारा जो है बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार MODI सरकार, ये जो नारा है कहीं ना कहीं एकदम जुमला जो दिया गया है सर, सरकार की तरफ से आम जनता को सीधे तौर पर देख, देखने को इसके बारे में चीजें जमीनी हकीकत पर मिल ही जाएंगी। अब की बार 400 पार का नारा सीटों के लिए नहीं, पेट्रोल दाम के लिए दिया है मित्रों। जिस तरीके से अमित शाह ट्वीट करके बोल रहे हैं कि देशवासियों को राहत देते हुए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र MODI जी ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर दो रुपये प्रति लीटर की कटौती करने का निर्णय किया है। MODI जी के प्रयासों से देश में पेट्रोल के दाम में पिछले ढाई वर्षों में लगभग पंद्रह प्रति लीटर और डीजल के दाम में लगभग सत्रह प्रति लीटर की कमी आई है। इस निर्णय के लिए MODI जी का आभार व्यक्त करता हूं। मतलब किस तरीके से अमित शाह जो है MODI जी का आभार व्यक्त कर रहे हैं कि दो रुपए पेट्रोल की कीमत कम कर दी गई है और दूसरी चीजों पे ध्यान नहीं दे रहे हैं और देशवासियों को तोहफे दिए जा रहे हैं कि चुनाव नजदीक है, उनको वोट की राजनीति करनी है, वोट चाहिए तो सीएए लागू कर दिया चुनाव से पहले, दो रुपए प्रति लीटर पेट्रोल कम कर दिए हैं और उसके बाद सिलेंडर की कीमत सौ रुपए कम कर दी है। तो क्या आप ये दिखाना चाहते हैं कि हम देश के लिए कितनी समर्पित सरकार है, क्योंकि दस साल से चीजें याद नहीं है वो चुनाव से पहले आपको याद आ रही हैं। इसके ऊपर एक जो यूजर है वो लिखते हैं कि सुना है पेट्रोल और गैस के दाम कम हो गया है, लगता है देश में चुनाव होने वाला है। उसके बाद इसमें करुण सिंह लिखते हैं, पेट्रोल के दाम कम कर देना भाई साहब, बाकी वोट तो वैसे भी नहीं दूंगा, इतने दिन क्यों कम नहीं किया। मतलब वो सीधे MODI सरकार को टारगेट करते हुए बोल रहे हैं कि अब चुनाव आया है तो आप पेट्रोल के दाम कम कर रहे हैं, इतने दिन क्यों नहीं कम किए। उसके बाद एक और यूजर लिखते हैं कि बीस पच्चीस रुपए बढ़ा के दो रुपए कम करके जो एहसान आपने लोगों पे किया है उसको ये देश नहीं भूल पाएगा कभी। एक और बात, ये प्राइस तो मार्केट रेगुलेट होती है ना, लेकिन ऐसा क्यों होता है हमेशा इलेक्शन से पहले ही एलपीजी, पेट्रोल और डीजल के दाम कम होते हैं। एक और यूजर लिखता है कि, कि हैशटैग वाओ इलेक्शन आए हैं तभी तो पेट्रोल डीजल के दाम कम करवाए हैं, पहले 10 साल में पैसे बढ़ा बढ़ाकर पब्लिक को लूट लो, फिर जब इलेक्शन आ जाए तो दो रुपए प्रति लीटर कम कर दो। उसके बाद एक और यूजर लिखते हैं इस पे, 10 साल महंगाई और बेरोजगारी की मार झेलने के बाद अब मौका मिला सरकार बदलने का, जो रोजगार दे सके, महंगाई कम कर सके, गैस पेट्रोल डीजल के दाम दाम पे लगाम लगा सके। मतलब आम जनता ये चाह रही है कि हमें ऐसी सरकार चाहिए जो जुमला ना दे, जो दावे वादे जो कर रही है सरकार वो उस पर अमल करे। इस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI जी ने 10 साल में जुमला दे के गुमराह करा है सरकार को। अब लगता है जनता समझ गई कि चुनाव से पहले की जो रणनीति कर रहे हैं, सब चीजें महंगाई पे ध्यान दे रहे हैं, सब चीजों पे ध्यान दे रहे हैं, सीधे तौर पर जनता अब जान गई है। अब इनके जितने भी जुमले हैं उससे वाकिफ हो चुकी है कि हम जो इस बार हैं, इस बार हम उसको वोट देंगे जो हमें रोजगार देगा और हमारे लिए जो दावे वादे करेगा उस पर अमल करेगा, हम उसको वोट देंगे। तो जिस तरीके से चुनाव से पहले पेट्रोल की कीमत कम करके, सिलेंडर की कीमत कम कर और महंगाई पे ध्यान देते हुए नरेंद्र MODI सरकार ने जो देश को, जो देशवासियों को, जनता को जो तोहफा दे रहे हैं, इस पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। लेकिन एक चीज मैं आपसे बोलना चाहूंगी कि पेट्रोल महंगा, सोना महंगा, महंगा हुआ मकान, दाल महंगी, दवा महंगी, केवल सस्ती है जान। क्योंकि सब चीजें तो महंगी कर दी है इस सरकार ने, उसके बाद सिर्फ जान ही बचती है जो सस्ती है। तो इस पूरी वीडियो पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।